कुछ हेल्दी खाने का मन है, पर वो ही सलाद और फीका खाना खाना नहीं चाहते, वो मैजिक तो चाहिए। तो आज हम बनाएंगे kala Chana, जो हर घर में आसानी से मिल जाता है, बट इसके साथ आज हम एक स्पेशल मैजिक क्रिएट करेंगे। वो स्पेशल मैजिक जानने के लिए ये वीडियो एंड तक देखिए और इस रेसिपी के मज़े लिए। तो आपने काला वाटन का नाम सुना है? ब्लैक वाटन या ब्लैक मसाला थोड़ा यूनिक है, लेकिन टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो देखिए, गैस के ऊपर मैंने एक जाली रखी है और दो प्याज रख दिए मीडियम साइज़ के, जिनका बाहरी छिलका निकाल दिया है, और दो टमाटर रख लिए हैं। अब काट के इसलिए रखे क्योंकि अगर मैं ऐसे टमाटर रख देती पूरे तो वो गिर जाते, इसलिए काट के रखे। अब ये जो प्याज है ना, इसे अलटते पलटते हुए हमें अच्छे से ब्राउन कर लेना है, या ये कह लीजिए कि ब्लैक कर लेना है। अब शायद आप लोगों को लगेगा कि अगर हम इसे ब्लैक करेंगे तो क्या हमारी सब्जी में जली हुई स्मेल आएगी? बिल्कुल भी नहीं। इनफैक्ट काले चने का जो ऑथेंटिक ब्लैक कलर में जो kala Chana बनता है ना, वैसा ये पेस्ट बनके तैयार भी होगा और वैसी ही हमारी सब्जी बनेगी। अब इसे हम प्लेट में ही रखेंगे, थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए। अब यहाँ पे देखिए, एक छोटा सा पीस मैंने नारियल का लिया है, इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। ये बहुत जल्दी जलता है, इसलिए बर्नर पे छोड़ मत दीजिएगा। तो देखिए, ये भी हमारा भून चुका है। और ये जो हम इस तरीके से नारियल प्याज वगैरह भून रहे हैं ना, ये भूनने की प्योर देसी स्टाइल है, क्योंकि पहले ये साबुत प्याज, टमाटर, ये ऐसे नारियल, ये सीधा चूल्हे में ही डाल दिया जाता था, कोयले के ऊपर उसको भून लिया जाता था। अब वैसा तो कोई सुविधा हमारे पास है नहीं, तो गैस के ऊपर ही कर लेते हैं। ये टमाटर थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद है ना, इसका छिलका बस आप हल्का सा छुएंगे, ये अलग हो जाएगा। टमाटर के ये जो ब्लैक वाले छिलके हैं वो आपने निकाल देने हैं। प्याज का भी जितना थोड़ा बहुत निकल गया निकल गया, रह गया तो रह गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। इनफैक्ट इससे सब्जी में ना बहुत ही बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आता है। प्याज भले ही आपको बाहर से ब्लैक दिखे, बट अंदर वो सिर्फ पकती है, अंदर तक ब्लैक नहीं होती। ये देखिए, मैं काट के ही इस मिक्सी जार के अंदर ये सारी चीज़ें अब ले रही हूँ। तो सबसे पहले मिक्सी जार के अंदर जो नारियल हमने लिया था उसके छोटे पीसेस मैंने करके डाल दिए, फिर टमाटर डाल दिया, फिर ये प्याज आप देख ही रहे हो कि बाहर से भले ही ब्लैक हो, अंदर नहीं होती। और इसके बाद अब ये मैं डाल रही हूँ लहसुन, कुछ छः सात लहसुन की कलियाँ और आधा इंच जितना अदरक। ये दोनों चीज़ें कच्ची हैं। तो अब हम इसे पीस लेते हैं। पीसते टाइम आपको पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि प्याज के अंदर भी पानी है और टमाटर का खुद का पानी, उसी में ये बढ़िया से पीस जाएगा और आपको मिलेगा ये वाटन, और इसे ही कहते हैं काला वाटन या ब्लैक मसाला। अब देखिए फ्रेंड्स, सब्जी को तड़का लगाना कैसे है। सीधा प्रेशर कूकर के अंदर ही बनाएंगे, क्योंकि मैंने जो चने हैं ना उनको अलग से नहीं उबाला, सिर्फ भिगो के रखा था रात भर। तो ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, हम इसमें सिर्फ और सिर्फ दो तेज पत्ता और लगभग वन टीस्पून जितना जीरा ऐड करेंगे। अब ये जो मसाला पेस्ट हमने बनाई थी हमारा वाटन, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे लगे नहीं। मसाला या ग्रेवी का बेस कैसा भी हो, उसको दानेदार होने तक और बिल्कुल तेल अलग छूटने तक पकाना पड़ता है। तो ये देखिए, अब ये हो चुका है।
अब सब्जी में ना एक बढ़िया सी कंसिस्टेंसी आए, थिक सब्जी मैं बनाना चाहती हूँ, चाहे तो आप पतली भी बना सकते हो, बट आज मैं इसे सर्व करने वाली हूँ पूरी के साथ, इसलिए मुझे थोड़ी थिक सब्जी चाहिए। और उसे थिकनेस देने का काम करेंगे यही चने जो हमने भिगो के रखे थे। थोड़े से मुट्ठी भर चने बस सेम मिक्सी जार के अंदर लेना है, थोड़ा पानी डालकर इसकी बढ़िया से स्मूथ पेस्ट बना लेनी है, जो अब मैं यहीं पे डाल रही हूँ। अब ये चनों की पेस्ट को भी हम बढ़िया तरीके से पका लेंगे, क्योंकि ये चने हमारे कच्चे हैं तो कच्चापन पूरा दूर होना चाहिए, इसलिए फिर से आप इसे ढक के पकाइए दो तीन मिनट के लिए, ताकि ये बढ़िया कुक हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, जो चने हमने डाले थे ना पीस कर, वो भी बढ़िया पक चुके हैं। अब हमें इसमें मिलाने हैं सूखे मसाले। टू टीस्पून जितना मैं Kashmiri red chilli powder use कर रही हूँ, हाफ टी स्पून हल्दी powder, one and half teaspoon धनिए का पाउडर और हाफ टी स्पून जितना जीरा पाउडर। आपको इसमें गरम मसाला डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस बेसिक ये चार चीज़ें हमने डाली। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे सूखे मसाले भी बढ़िया भून चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ज़रा सा पानी और ढककर हमें इसे दो तीन मिनट के लिए पकाना है, बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर, जब तक कि सारा तेल ऊपर नजर ना आ जाए। दो मिनट बाद आप ये देखिए कितना बढ़िया रंग आ गया है सब्जी को, बिल्कुल देसी कलर है ये। मुझे तो याद आ गई जैसे गांव में सब्जियां बनती थी ना, मस्त डार्क ब्राउन कलर की ये ग्रेवी बनी है। इसमें अब हम डाल देंगे हमारे भीगे हुए चने, जिन्हें आप पाँच छः घंटे गर्म पानी में भिगो सकते हैं या ओवरनाइट रख सकते हो आप। तो देखिए अब ये मैंने मिक्स कर लिया है। इसमें आपने पानी ज़रूर ऐड करना है, क्योंकि अगर आपने इसे बिना पानी डाले प्रेशर कूकर में कुक किया तो हो सकता है कि नीचे से जल जाए। टेस्ट के हिसाब से मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है, तो भले ही आपको अभी ये थोड़ा सा पतला लगे, लेकिन जैसे ही ये पकेगा धीरे धीरे गाढ़ा होते जाएगा, क्योंकि इसमें हमने चनों का पेस्ट भी मिलाया है। और प्रेशर कूकर बंद करके बिल्कुल स्लो, बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर आपको इसकी तीन विसल निकालनी है। आराम से ये पक जाएगा। पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाने के बाद अब मैं इसको खोल रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, क्या सब्जी बनी है, वो भी मिनटों में। लेकिन हाँ, इसमें एक ज़रूरी चीज़ डालना हमारा बाकी है। इससे पहले सब्जी मुझे थोड़ी सी पतली लग रही है तो गैस को हम ऑन कर देंगे और थोड़ी देर इसे ऐसे ही खुले दो मिनट के लिए पकने देंगे। अब ये देखिए, ये वाली कंसिस्टेंसी मुझे बिल्कुल सही लग रही है।
मैंने कहा था ना आपको कि मेरे पास एक सीक्रेट है और वो सीक्रेट रहा ये मसाला। MaggiMasala-Ae-Magic से आता है आपकी रोज की सब्जी दाल में कमाल का स्वाद। MaggiMasala-Ae-Magic बनता है दस चुनिंदा मसालों को तसल्ली से भूनकर, जो बनाता है आपके रोज के खाने को कमाल। इसे आप अपनी रोज की दाल, करी, ड्राई सब्जी में मिलाएं और खाने को और भी स्वादिष्ट बनाएं। आज से उतारने के बस दो तीन मिनट पहले MaggiMasala-Ae-Magic मिलाएं, कमाल का स्वाद पाए।
तो अभी जो हमने इसमें मसाला डाला है, इसमें ऑलरेडी सारे वो इंग्रेडिएंट है जो सब्ज़ी को बहुत ही अच्छा फ्लेवर देंगे, इसलिए आपको कोई भी और दूसरा मसाला या गरम मसाला ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपकी सब्ज़ी गर्मा गर्म पूरी, चपाती, रोटी किसी के भी साथ खाने के लिए तैयार है। तो कैसी लगी आप लोगों को हमारी आज की ये सिंपल सी रेसिपी? बनाने में वैसे बहुत आसान है और खाने में बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी लगती है। आप टिफ़िन बॉक्स के लिए बनाएं या कभी भी ऐसे ही छोले पूरी खाने का मन करता है या चना पूरी खाने का मन करता है वैसे बनाएं। सेम तरीके से आप अलग-अलग डिशेस ट्राई कर सकते हो इस मसाले के साथ। आई होप आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।